थंडा आ गिया है अगर अभी थंडा में अंडा खाने का सौखीन है तो चले आई ये ताजपुर के थाना चौप पे सीधा यहां तो यहां पे अभी अंडा हम लोग बनवाएंगे पूरा प्रोसेस आपको दिखाएंगे तो अभी हम लोग जो है डबल अंडा का कूछ बनवा अचा यह प्याज जा रहा है जो पहले हलका प्याज जा ले विया है तेल ऐसके जा और यह लग रहा है प्याज का धन्या पता तो यह पहले छोख लगा रहे हैं उसके बाद जो है अब इसके अंदर जो है अंडा खोड़ेंगे मुर्गी का तो यह गया पहला अंडा और यह आया दूसरा अंडा नमक देंगे अब इसके बाद नमक गया कॉन सा मसाला यह मीट मसाला गया इसके बाद प्याज हो गया और यह तमाट यह यह तो यह देखिए उसमें गया सोना तो अभी भी है सोना जिरा हुआ जल जिरा डाले हैं चलिए तो चट पटा करने के लिए इसमें मसाला बजरा डाला जा रहा है पकाएंगे अच्छा से इसको रोष्ट किया जा रहा है और यह पूरा मसाला बसाला गया है अंदर में और यह पकने के बाद फिर देखते हैं इसका टेस्ट कैसा आपता है देख रहे हैं है इसको चेक कही किया आप है इसको चेक की जिए है पूरा सावर होगा अच्छा आभी होई रहा ना अधा देख सकते किसना अच्छा से स्कूल करके अगदम उपर आगी आया अधा उसको जलाईएगा नहीं पूरा चीक है अधाम उसको जो है अंडा तोटा ने आच्छा से अधाएगा पलट गिये हैं कि अंडा फूटता यता थे है अला बेकार हो एचका पाला पिल्का फिला होता है उसको जो तरत ध्यान देख टेंगा आपकी है और फोगा उतार देगह किंगी पूरा पकाईएगा नहीं उसको दोनों तरह और यह अंडा जो है तो साइट से बन के हमारा रेडी हो गया है तो इसके बाद हमारा जो है यह गया कर्चुल में पल्टा और यह हमारा डवल अंडा का पूँच जो है जो बन करके रेडी हुआ और इसको हम फटा-फट से फिनिस प्लेट में आया है डेडी मेड जो प्लेट होता है प्योते को बाकी और जगा पह देखते हुए तो यह बला जो है सो आपको पेपर वगेरा में ही डाल के दे दिया जाता है लेकिन यहां पर जो है सो चीजों को अच्छी तरीके से मद्य नजर रखते हुए यह पुदा को जो है सो दिया गया है प्लेट में ताकि इदर उदर बिक्रे नहीं पत्ता गले उसका जो है प्लेट पेपर गले नहीं